So hello guys, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। सो गाइस, जैसे कि आपने थंबनेल के अंदर देख ही लिया है, जी हाँ, हम बात करने वाले हैं class 12th के अकाउंट्स के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस के रिगार्डिंग, उन सभी क्वेश्चंस के रिगार्डिंग, उन सभी टॉपिक्स के रिगार्डिंग, उन सभी चैप्टर्स के रिगार्डिंग जिनकी एग्ज़ाम में आने की जो पॉसिबिलिटी है वो कहीं ज़्यादा है। मेरे भाई, ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि बच्चों का जो है ये कह सकते हो फेवरेट जो है सब्जेक्ट है कि भाई कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, जितना भी पढ़ लो, इसके अंदर जो है बच्चों को डर रहता है, डाउट रहता है कि भाई कैसे भी करके अकाउंट्स के अंदर जो है आपको कैसे भी करके जो है 27 मार्क्स जो है कैसे भी करके बस आ जाए, कल्याण हो जाए बस हमारा। तो आपको आज मैं जो है वो इजी इजी टॉपिक, वो इजी इजी चैप्टर्स जो है बताने वाला हूँ जो आप करके बहुत ही आराम से 27 नहीं आप उससे कहीं ज़्यादा मार्क्स जो है ला सकते हो। आपको कुछ भी टफ चीज़ पढ़ने की कोई भी ज़रूरत जो है आपको नहीं है। तो बिना बकवास के मुद्दे को शुरू करते हैं, लेकिन आपको इन टॉपिक्स को बहुत ही अच्छे से जो है करना होगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं टॉपिक नंबर 1 की। टॉपिक नंबर 1 के अंदर सबसे पहले जो टॉपिक है आपका, इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं issue of shares, issue of shares या इशू ऑफ शेयर कह लो या इशू ऑफ डिबेंचर कह लो, शेयर भी कह लीजिए। और यहाँ पे हम जो है, आ, शेयर भी लिख देते हैं और यहाँ पे हम जो है डिबेंचर भी लिख देते हैं। इशू ऑफ शेयर और issue of debenture other than cash, ठीक है, अदर देन कैश। सबसे पहला, सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट और सबसे इजी टॉपिक जो है वो है आपका ये, ठीक है जी। 3 नंबर का क्वेश्चन मेरे भाई ये फिक्स है, एग्ज़ाम के अंदर ये टॉपिक और इस टॉपिक के ऊपर जो क्वेश्चंस हैं वो एग्ज़ाम में आना ही आना है। और कुछ नहीं करना, सिर्फ 2 जनरल एंट्रियाँ, अमाउंट किस तरीके से फिलअप होता है, कब गुडविल अकाउंट ओपन होगा, कब कैपिटल रिजर्व अकाउंट ओपन होगा, परचेज कंसिडरेशन क्या होता है, बस आपको ये पता होना चाहिए। आप बहुत ही आराम से इस क्वेश्चन को कर सकते हो, बिल्कुल बेसिक चीज़ इसमें आपकी जो है लगती है, ठीक है जी। अच्छा, तो सबसे पहला जो है वो है ये, इसी के अंदर आपको डिबेंचर का क्वेश्चन करना है। इसी के अंदर आपको जो है डिबेंचर का जो है मेरे भाई क्वेश्चन करना है। डिबेंचर का कौन सा क्वेश्चन करना है आपको? डिबेंचर का क्वेश्चन करना है, बहुत ज़्यादा आसान, बहुत ही ज़्यादा के, आ, on the basis of, on the On the basis of redemption, redemption के बेस पे इशू ऑफ डिबेंचर की जनरल एंट्री किस तरीके से होती है। छः, अ, छः केस होते हैं अलग अलग, ठीक है। उसके बेस पे कैसे कैसे जनरल एंट्री होती है कि इशू हुआ है पार पे, रिडीम हुआ है प्रीमियम पे, इशू हुआ है प्रीमियम पे, रिडीम हुआ है प्रीमियम पे, ऐसे अलग अलग छः जनरल एंट्री, छः तरीके के केस होते हैं। ये हॉट्स टॉपिक है on the basis of redemption, ठीक है, इसको आप अच्छे से कर लीजिएगा। एंड कोलेट्रल सिक्योरिटी है, ये आप अच्छे से कर लीजिएगा। कई सारे टॉपिक हैं, ठीक है। एक तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कोलेट्रल सिक्योरिटी है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ये दो मैं इसमें आपको हॉट्स टॉपिक बता रहा हूँ जो कि इसमें आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और भी क्वेश्चन है इसके अंदर जो छोटे छोटे हैं, लेकिन ये तीन तीन नंबर के ये जो है ये फिक्स हैं कि ये तो भाई एग्जाम में आने ही आने हैं, ये आपको इसके अंदर से करना है, ठीक है। तो डिबेंचर वाले चैप्टर से एक तो on the basis of redemption debentures की एंट्री कैसे होती है, कोलेट्रल सिक्योरिटी कैसे होता है, एंड डिबेंचर के अंदर ही अदर देन कैश का जो टॉपिक है, ये आपको जो है बहुत ही अच्छे से, ये आपको जो है बहुत ही अच्छे से करके जाना है। उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद बात करते हैं ये जो issue of, issue of shares वाला चैप्टर है, ये बच्चों का फेवरेट चैप्टर है क्योंकि कुछ भी अल्ले पल्ले इसमें नहीं पड़ता है कि क्या होता है फोर फीचर, क्या होता है री इशू, क्या होता है प्रोराटा, कुछ भी समझ में नहीं आता है, कि जितना भी कर लीजिए, ठीक है। ये फेवरेट चैप्टर है भाई बच्चों का। तो इसके अंदर भाई क्या करा जाए, इसका इस और जो स्कोरिंग भी है, क्वेश्चन भी आने हैं, तो इसका जुगाड़ क्या है, क्या इसका जुगाड़ है, कैसे इसको इसका जो है समाधान इसका कैसे निकलेगा। तो इसमें भाई सबसे पहले तो, इसमें सबसे पहले तो जो आपका, अ, फिक्स क्वेश्चन है, ठीक है, जो आता ही आता है, वो है extract of balance sheet. Extract of balance sheet 4 number का क्वेश्चन जो है ये आपका एग्जाम में आएगा ही आएगा कि भाई कैसे हम जो है बैलेंस शीट के अंदर आप इसमें फोर फीचर, री इशू, कैपिटल वगैरह इस तरीके से अमाउंट दे रखा होता है, ठीक है। Subscribed and fully paid up, subscribed and not fully paid up, call in arrear, call in advance, इस तरीके से आपका अमाउंट होता है और आपको बैलेंस शीट में और नोट्स टू अकाउंट में प्रेजेंट करना होता है कि किस तरीके से हम करेंगे। ये बहुत ही आसान चीज़ है, आप बहुत ही ईजिली इस टॉपिक को कर सकते हो अगर आपको ये फोर फीचर, री इशू, प्रोराटा, अगर आपको इन झमेलों से जो है मेरे भाई बचना है तो, ठीक है। अच्छा जी, ये हो गया आपका ये हो गया आपका जो सबसे ख़तरनाक जो चैप्टर्स हैं बच्चों को जो लगते हैं वो है शेयर और डिबेंचर, ठीक है। शेयर और डिबेंचर में ये इतने इजी टॉपिक है, कोई भी बंदा जिसने भाई बारह महीने अकाउंट्स पढ़ी है तो उसने अगर ज़रा सा भी लग के पढ़ा, ये टॉपिक आप आराम से जो है ईजिली कवर कर सकते हो, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं आ, अगले टॉपिक की, ये आपका कंपैरेटिव स्टेटमेंट। कंपैरेटिव स्टेटमेंट जो है मेरे भाई सभी बच्चों का जो है, सभी बच्चों का जो है फेवरेट चैप्टर है। क्यों? अब ये नहीं अल्ले पल्ले नहीं पड़ता है, क्योंकि यही चैप्टर है जो तीनों की तीनों बुक में से सिर्फ बच्चों को यही पल्ले पड़ता है, ठीक है।
कंपैरेटिव स्टेटमेंट चार नंबर का सबसे इजी, सबसे आसान और हलवा जिसको कहते हैं हलवा, वो चैप्टर है जो कि कोई भी बच्चा बहुत ही आराम से कर सकता है। चार नंबर का क्वेश्चन फिक्स है, फिक्स चार नंबर का क्वेश्चन ये फिक्स है, ये आपका एग्ज़ाम के अंदर जो है मेरे भाई आना ही आना है। इसको आप जो है बहुत ही अच्छे से करके जाएंगे, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे, उसके बाद आप करेंगे मेरे भाई, उसके बाद आप करेंगे मेरे भाई रिटायरमेंट, ठीक है। रिटायरमेंट आप जो है पूरा का पूरा करेंगे और उसके बाद आप करेंगे, उसके बाद आप करेंगे डेथ। मेरे भाई रिटायरमेंट और डेथ, रिटायरमेंट और डेथ, इसके अंदर भी आप क्या पढ़ेंगे, टॉपिक भी मैं आपको बता रहा हूँ। डेथ के अंदर, डेथ के अंदर बेसिकली आप क्या पढ़ेंगे कि एग्जीक्यूटर अकाउंट जो है वो किस तरीके से बनता है, ठीक है। एग्जीक्यूटर अकाउंट जो है वो किस तरीके से बनता है वो आप पढ़ेंगे, वही क्वेश्चन आना इसका फिक्स है, ठीक है। और एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है कि जी P and L suspense account का आपका जो है P and L suspense account का अमाउंट कैलकुलेट करने के लिए आ सकता है, on the basis of sale, on the basis of profit, कैसा भी आ सकता है। पी एंड एल एक नंबर का क्वेश्चन बहुत बारी आता है। P and L suspense account कब ओपन होता है ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एग्जीक्यूटर अकाउंट आप पढ़ेंगे and P and L suspense account की कैलकुलेशन किस तरीके से होती है खासकर ये आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद जो है, उसके बाद जो है रिटायरमेंट, रिटायरमेंट के अंदर अगर आपको एग्जीक्यूटर अकाउंट आ गया तो लोन अकाउंट जो है आपका ऑटोमेटिकली जो है आपका हो जाएगा, ठीक है। रिटायरमेंट आप बहुत ही अच्छे से करेंगे, revaluation account, partner capital account और बैलेंस शीट, ठीक है, बहुत ही अच्छे से करके जाएंगे भाई। फिक्स क्वेश्चन है छः नंबर का, revaluation account, partner capital account, balance sheet retirement के अंदर किस तरीके से बनती है, एक एक, और वो भी कौन सा टॉपिक करके जाएंगे, कौन सा टॉपिक करके जाएंगे इसके अंदर, टॉपिक आपको करके जाना है, टॉपिक आपको करके जाना है कैपिटल एडजस्टमेंट, ठीक है। ये वाला टॉपिक आपको जो है करके जाना है, मतलब कैपिटल एडजस्टमेंट में ये फिक्स टॉपिक है, ठीक है। कैपिटल एडजस्टमेंट में, कैपिटल एडजस्टमेंट में कैसे रिवैल्यूएशन अकाउंट, कैसे पार्टनर कैपिटल अकाउंट और कैसे बैलेंस शीट, ये किस तरीके से बनते हैं, ठीक है। ये आप टॉपिक जो है, ये आप टॉपिक जो है रिटायरमेंट के अंदर पढ़ के जाएंगे, ठीक है। मेरे भाई ये जो टॉपिक मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपने इतना कर लिया, अगर आपने इतना कर लिया, आप बहुत ही आराम से पैंतीस मार्क्स जो है बहुत ही आराम से गेन कर सकते हैं, बहुत ही आराम से, ठीक है।
लेकिन दिक्कत ये है कि पास के लिए चाहिए आपको 27, ठीक है। तो मैं आपसे ये उम्मीद रखता हूँ, मैं आपसे ये उम्मीद रखता हूँ कि जो आप 35 मार्क्स का आप करेंगे, जो आप 35 मार्क्स का अटेंड करेंगे, मैं आपको पूरी उम्मीद है कि आप उसको पूरा का पूरा सही नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो है बेटा रिस्क है, अब रिस्क है तो इश्क भी है, ठीक है, रिस्क है तो इसका सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे क्योंकि गैप मार्जिन केवल कितने का है, मार्जिन केवल जो है वो 8 मार्क्स का है, सिर्फ 8 मार्क्स का, ठीक है। इसके अलावा और भी इजी इजी टॉपिक है जो आप कर सकते हो, ठीक है। बिल्कुल टफ चीज़ मैं आपको करने के लिए कह ही नहीं रहा हूँ। इसके अलावा और ये आपको कर लेने हैं, ठीक है। अब और इस रिस्क को थोड़ा आप और कम करना चाहते हो, आप बेटा workman compensation reserve, investment fluctuation reserve, इनकी कैल इनके बेटा अलग-अलग केसेस होते हैं, छः, छः केसेस होते हैं इसके, ठीक है, छः केसेस होते हैं इसके। तो उनकी कैलकुलेशन कैसे जनरल एंट्रीज होती है, कब क्या होता है, ये आप करोगे, क्योंकि इसका आ, बड़ा 3 नंबर का भी बेटा क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, 3 मार्क्स का भी क्वेश्चन आ जाता है, और 1 मार्क्स में एमसीक्यू तो फिक्स है, आएगा ही आएगा, ठीक है। अब वो आपकी किस्मत है कि 1 नंबर का है या 3 नंबर का है, ठीक है। और इसका यूज़ अगर आप ये कर लेते हैं तो इसका यूज़ आपको रिटायरमेंट के अंदर revaluation account, partner capital account और बैलेंस शीट में आपको देखने के लिए मिलेगा, तो वहाँ आपके चांस जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे, ठीक है, वहाँ पे आपके चांस बहुत ज़्यादा कम जो है हो जाएंगे। तो इसको आप जो है अच्छे से कर लीजिएगा। इससे आसान टॉपिक, बस इससे आसान बेटा आप आराम से 38 मार्क्स तक आप जो है पहुंच जाएंगे। और आपको बस इन टॉपिक्स को जो मैंने बताए हैं इनको आपको जो है बस अच्छे से कर लेना है, घोल कर इनको पी जाना है, सिर्फ इसी की प्रैक्टिस करनी है। 3 दिन सिर्फ इसी की प्रैक्टिस कीजिए कि भाई कैसे भी करके इन टॉपिक से अगर क्वेश्चन आता है ना, ये तो मैं भाई गलत नहीं होने दूंगा कैसे भी करके, चाहे इससे चाहे कहीं से भी क्वेश्चन आए, ये मेरा गलत नहीं होना चाहिए, ये तो मैं सही ही करके आऊँगी या सही ही करके आऊँगा। मेरे को कैसे भी करके 38 से 40 नंबर यहाँ पे गेन करने हैं, आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। इतना आप कर लीजिए और आपके लिए, और जो पढ़ाकू बच्चे हैं उनको तो पता ही है भाई करना क्या है, पूरी की पूरी बुक जो है उनको करनी ही करनी है, ठीक है। मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, बस इतना कर लीजिए, आपका कल्याण इसी में निहित है, ये समझ लीजिए, ठीक है। तो चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो रोज़ाना इस चैनल पर जो है आती रहेंगी, आती रही है, ठीक है जी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए have a good day, bye bye, take care.